हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग। आज जिस टॉपिक पे हम लोग बात करेंगे ये टॉपिक काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है बच्चों के लिए, क्योंकि काफ़ी सारे एस्पिरेंट्स का एक ही चीज़ कमेंट बॉक्स पे देखने को मिल रही है, फेसबुक पे, मैसेजेस पे, हर जगह पे सेम ही डाउट आ रहा है कि क्या JKSSB जो अपने एग्जाम्स हैं वो टाइम पे कंडक्ट करवाएगा। तो आज हम इसी पे बात करेंगे। पाँच से दस मिनट में आपके लूँगा। मैं खुद ये लेक्चर दस से पंद्रह दिन हो गए मैं आप लोगों के साथ नहीं लेके आ पा रहा था, मेरी खुद की तबीयत सही ठीक नहीं थी। आज बहुत ज़्यादा, बहुत बहुत ज़्यादा बेटर है और आप लोगों की दुआओं की वजह से काफ़ी बेटर है, तो उसके लिए भी काफ़ी ज़्यादा शुक्रिया। तो जो लोग नए हैं वो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको हर एक अपडेट मिलता रहे एग्ज़ाम से पहले, एग्ज़ाम के साथ और एग्ज़ाम के बाद भी। तो आप लोगों के सामने था JKSSB के तरफ से एक टेंटेटिव जो कैलेंडर है वो आउट किया गया था, जिसमें क्या था, एग्ज़ाम जो थे वो आपके क्लास फोर्थ के थे, कश्मीरी माइग्रेंट के एग्ज़ाम जो थे वो, और अगर हम बात करें आप लोगों के बाकी एग्ज़ाम्स, टाइपिंग टेस्ट हो गया जिसमें जूनियर असिस्टेंट का, इसी के साथ JE civil, finance account assistant, sub inspector, inspector और भी बहुत सारे एग्ज़ाम जो थे वो एक पूरे सिस्टमेटिक वे में लाइंड अप थे, जो कि काफ़ी स्मूथली चल रहे थे। क्लास फोर का आपका एग्ज़ाम हुआ, कश्मीरी माइग्रेंट का आपका एग्ज़ाम हुआ, रिजल्ट आ गया, क्लास फोर का भी रिजल्ट आपका शायद से जल्दी आ जाएगा और बाकी सब एग्ज़ाम्स भी आपके लाइंड अप थे। अभी हालात जो बन चुके हैं उसमें आप मान के चल सकते हैं कि 95% चांसेस ये है कि आपका जो एग्ज़ाम है वो पोस्टपोन होगा। रीज़न क्या है मैं आपको वो भी बता देता हूँ। काफ़ी सारे सेंटर लेवल एग्ज़ाम्स जो है वो पोस्टपोन हुए हैं, हर एक स्टेट में जो एग्ज़ाम्स थे वो पोस्टपोन हुए हैं। रीज़न सिंपल है, जो कोविड अभी चल रहा है वो इस समय पीक पे है और ये पीक आप लोग मान सकते हैं मई एंडिंग तक रहेगा। उसके बाद जो भी आ, आप लोगों के सामने चीज़ें जिस तरीके से आएगी वो तो हमें वक्त ही बताएगा। सेम हालात आपके जो थे वो पंचायत अकाउंट असिस्टेंट के दौरान भी थे। एग्ज़ाम हमें नहीं पता था कि कब होगा, लेकिन हमने आप लोगों को पिछले साल सिर्फ यही कहा कि आप ये मान के चले आपका एग्ज़ाम पिछले साल ही होगा, क्योंकि बहुत सारे लोग तब भी आपको ये मिसगाइड कर रहे थे कि आपका एग्ज़ाम होगा ही नहीं, पॉसिबल ही नहीं है हमने, लेकिन पूरे सिस्टमेटिक तरीके में क्लासेस चलाई, आप लोगों के टेस्ट कंडक्ट करते रहे टाइम टू टाइम, और आप लोगों ने देखा नवंबर में आपका एग्ज़ाम हो भी गया था और रिजल्ट आप लोगों के सामने आ गया था। तो ये चीज़ पंचायत अकाउंट असिस्टेंट से अलग इसलिए है क्योंकि तब जो रीज़न था नवंबर में एग्ज़ाम पोस्टपोन होने का वो इलेक्शंस थे, लेकिन इस बार आप लोगों की सेफ्टी के लिए ही मैं खुद भी ये चाहूँगा कि एग्ज़ाम अगर आप लोगों का पोस्टपोन एक से दो महीने अगर हो सकता है तो वो ज़रूर हो, और काफ़ी ज़्यादा चांसेस है कि वो हो जाएगा जल्दी। JKSSB भी आपको एक नोटिस या टेंटेटिव कैलेंडर नया निकाल के इन्फॉर्म कर देगा।
अब यहाँ पे दो चीज़ें हो सकती है अगर आपका एग्ज़ाम जो है वो पोस्टपोन होता है तो। अब वो दो चीज़ें क्या होगी, देखो आप लोगों को मैं एक सिंपल सी चीज़ बताता हूँ, मैं भी एस्पिरेंट हूँ, मुझे पता है कि तैयारी का ग्राफ किसका किस तरीके से चलता है। जब हम लोगों ने जनवरी फरवरी, ये मैं आपको अभी यहाँ पे ग्राफ की तरह बताऊंगा कि ये किस तरीके से आप लोगों का चल रहा है और किस तरीके से ये टाइम के साथ चेंज हो सकता है। जनवरी में हम लोगों ने तैयारी शुरू की, तब आप लोगों का ग्राफ काफ़ी ऊपर था। आते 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 मार्च तक, यहाँ तक जो हमारी तैयारी थी सिस्टमेटिक तरीके में चल रही थी। आप लोगों की स्टडी प्लान यानी कि क्लासेस आपको मिल रही है, आप लोग पढ़ रहे हैं। स्ट्रेटजी के लिए टेस्ट हम लोग दो दे चुके हैं, आप लोग टेस्ट दे रहे हैं। लेकिन अप्रैल आते आते यहाँ पे क्या हुआ है, बहुत सारे बच्चों में उनकी तैयारी का एक ऐसे सैचुरेशन पॉइंट आना शुरू हो जाएगा, जो टाइम के साथ जैसे जैसे एग्जाम पोस्टपोन होगा वो गिरना शुरू हो जाएगा। तैयारी का ग्राफ ये मैं आपको बता रहा हूँ, बहुत अच्छी स्टार्ट थी, सब कुछ अच्छा होता है, तैयारी अच्छी चलती है, बीच में कुछ ऐसा होता है जिसकी वजह से आप लोग थोड़े से क्या हो जाते हैं, ढीले हो जाते हैं। आप लोग सोचते हैं कि हाँ एग्जाम पोस्टपोन हो जाएगा, कोई नहीं, टाइम है, अब आराम से पढ़ेंगे। बीच में कुछ लोग आते हैं जो टॉपर होते हैं, उनकी तैयारी का ग्राफ ऐसा चल रहा है और ये टाइम के साथ ऐसा ही जाता जाएगा, जो लोग आपको फाइनल लिस्ट में भी दिखेंगे। ये बच्चे वो है जो तैयारी अभी भी उसी स्पीड से कर रहे हैं जिस स्पीड से उन्होंने तैयारी को शुरू किया था। ग्राफ उनका टाइम के साथ बढ़ता ही जाएगा। किस तरीके से हम लोग अपना ग्राफ कंटिन्यू रख सकते हैं, ये जो फेस है इसको ना आने दे, ये भी मैं आपको यहाँ पे डिस्कस करूंगा। ये सब आप लोग रिलेट खुद कर सकते हैं। मैं तीन कैटेगरी हमेशा बताता हूँ बच्चों की, कौन किस कैटेगरी में आता है। ये आता है फर्स्ट कैटेगरी, मेजॉरिटी बच्चे इसी में आते हैं। ये आती है सेकंड कैटेगरी जिसमें मैक्सिमम जो आपको टॉप रैंकर्स होंगे वो दिखेंगे। और एक आती है आपकी थर्ड कैटेगरी जिसमें क्या होगा, जिसमें बच्चों ने तैयारी ही यहाँ पे, अभी आप लोगों ने देखा है अप्रैल मई में आप लोगों ने देखा है एग्जाम पोस्टपोन हुआ है, जिन्होंने अब तैयारी शुरू करेंगे और जो फाइनल लिस्ट तक इसको ले जाएंगे। बहुत सारे बच्चे पंचायत अकाउंट असिस्टेंट में भी मैंने ऐसे देखे थे जिन लोगों ने सितंबर में तैयारी शुरू करके नवंबर में एग्जाम को क्वालिफाई कर दिया। तो ये जो उन लोगों के लिए है जो लोग मेरे को कहते हैं कि अगर हम आज तैयारी शुरू करें तो आप क्वालिफाई कर सकते हैं, तो जी हाँ, आप बिल्कुल क्वालिफाई कर सकते हैं। बहुत टाइम है। रीज़न क्या था? रीज़न ये है कि पहले जो हम लोग लेक्चर्स बनाते हैं वो आपको डेली बेसिस पे मिलते हैं। अब क्या है, बच्चों के पास जो लोग अभी तैयारी शुरू करें, जो ये थर्ड कैटेगरी के हैं, इनके पास सारा मटेरियल अवेलेबल है। Telegram पे सब कुछ अवेलेबल है हमारे PDF। उन लोगों को चाहे तो ये जो चीज़ें आप लोगों ने पाँच से छः दिन में सीखी थी, ये एक दिन में भी सीख सकते हैं। तो आप लोगों को ध्यान रखना इस चीज़ का। और दूसरी चीज़ क्या है, यहाँ पे बहुत सारे बच्चे कहते थे जिन लोगों ने सितंबर में क्वालिफाई किया, उन लोगों ने क्या किया था, उन लोगों ने जो मैं आप लोगों को रिकमेंड करता हूँ एक ऑलिव बोर्ड के नोट्स, उन लोगों ने क्या किया था, उन लोगों ने इन्हीं नोट्स को पढ़ा, रीड करते गए करते गए करते गए बार बार करते गए, एग्जाम में क्वेश्चंस वहाँ पे दिखे और उन लोगों ने क्वालिफाई भी कर दिया। ये आपका आता है प्योर लक। आप लोगों को अगर ये बहुत रेयर केसेस में देखने को मिलता है, आमतौर पे ऐसा नहीं होता। आमतौर पे 90% जो सिलेक्शन होगी वो इन लोगों की होगी। जो बच्चे यहाँ तक मेहनत करके फिर ग्राफ अब जिनका नीचे गिरना शुरू हो चुका है, जिन लोगों को लगता है कि हाँ एग्जाम अब कब होगा पता नहीं, क्या करना है क्या नहीं, छोड़ो आराम से पढ़ेंगे, आराम आराम से तैयारी करते हैं, आपके चांसेस बहुत कम हो जाते हैं। और यहाँ पे जो आपके चांसेस जिनके ये बच्चे हैं सेकंड कैटेगरी के, फर्स्ट कैटेगरी के, उनका चांसेस कौन लेता है? जो बच्चे अब सीरियस होंगे और तैयारी को अपनी स्ट्रॉन्ग करेंगे। तो ये आपको तीन कैटेगरी बता दिया, आप लोग खुद दिल पे हाथ रख के बोलिए कि आप किस पे आते हैं, फर्स्ट, सेकंड या थर्ड। आप लोगों से बेटर जज आपको कोई नहीं कर सकता, क्योंकि आप सबको झूठ बोल सकते हैं, खुद को नहीं। अब यहाँ पे हमें नहीं पता कि एग्जाम कब होगा, कितने महीने पोस्टपोन होगा, हो सकता है कि ऑन टाइम हो जाए, हो सकता है कि एक से दो महीने पोस्टपोन हो जाए। अब हमें करना क्या है, अब हमें तैयारी को करना किस तरीके से है। देखो जो क्लासेस है, अब मैं काफ़ी बेटर हूँ, मेरी कोशिश ये रहेगी कि आपको टाइम टू टाइम क्लासेस मिलती रहे, हर एक लेक्चर के ऊपर आपको हर एक टॉपिक के ऊपर लेक्चर मिल जाएगा। आपको क्या करना है, अब आपको करना है थोड़ा सा अपनी तैयारी को स्पीड अप। ये किस तरीके से आप कर पाओगे? पहले मैं कहता था आप लोगों को कि हमारे नोट जो हम आपको देते हैं, वाहिद सर देते हैं, अंजुम सर देते हैं, जो भी आपको हमारे टीचर्स नोट्स देते हैं वो बेस्ट है। अब आपको थोड़ा सा एक्स्ट्रा खुद भी एफर्ट डालना है, क्योंकि जितने महीने एग्जाम पोस्टपोन होगा कट ऑफ आपका जरूर बढ़ेगा। आपको क्या करना है, आपको जो भी टॉपिक हम लोगों ने पढ़ा दिया है उसको उठाना है। मॉक टेस्ट आपका जो 10 मई वाला है वो हम थोड़ा सा पोस्टपोन कर देंगे, आपको अब इस पर थोड़ा सा काम करना है। आपको क्या करना है, अब अब आपको लिखना है सिलेबस। पहले आपको एक बार हाथों से सिलेबस लिखना है, मैं आपको यहाँ पे सिलेबस भी दिखा देता हूँ ताकि आपका जो टाइम है वो बचे। आपको क्या करना है, आपको ये सिलेबस को एक बार लिख लेना है अपने सामने, एक एक टॉपिक। अब एक एक टॉपिक पे काम होगा। जैसे मान लीजिए पहला टॉपिक है political and physical divisions of of world and India. Wahid sir ने जो लेक्चर्स पढ़ाए हैं, आप लोगों ने इसको क्या किया, पहले आपने क्या किए, वीडियो देखे। दूसरा स्टेप क्या किया, वाहिद सर ने जो नोट्स आपको दिए आपने उसको नोट किया। तीसरा स्टेप आपको क्या करना है, ऑलिव बोर्ड पे जो नोट्स मिलेंगे आपको वो काफ़ी अच्छे तरीके से कंपाइल्ड वे में आपको मिल जाएंगे। आपको इसको क्या करना है, आपको करना है इसको रीड। कोई अगर एक एक्स्ट्रा पॉइंट, दो एक्स्ट्रा पॉइंट, तीन एक्स्ट्रा पॉइंट दिखते हैं तो उसको क्या करना है, उसको करना है अपने नोट्स में ऐड। फिर आपको क्या करना है, इसके बाद आपको जाना है गूगल पे।
गूगल पे जाओगे, वहाँ पे लिखोगे टॉपिक का नाम प्लस उसके साथ लिख देना एमसीक्यूज, आपको कहीं ना कहीं एमसीक्यूज मिल जाएंगे। अगर आप एक से दस एमसीक्यूज पर टॉपिक लगाते हो, दस से बीस, तीस, चालीस एमसीक्यूज अगर आप लगाते हो, देखो आपके कितने परसेंट ठीक होते हैं। कोई अगर टॉपिक का एमसीक्यू नहीं समझ आता, उसको आप करो हमारे Facebookgroup पे पोस्ट। बच्चे वहां पे बहुत है, टॉपर्स है, सब आपको बता देंगे। पंचायत अकाउंट असिस्टेंट के टॉपर्स भी वहीं पे है, फाइनेंस अकाउंट असिस्टेंट के टॉपर्स भी आपको वहीं पे दिखेंगे। आप उनको पूछो, वो आपको आंसर दे देंगे। उससे क्या होगा, कोई अगर चीज़ आपकी छोटी से छोटी भी छूट रही होगी तो आप वहां से कवर कर लोगे। ये अब आपको इस तरीके से इस ग्राफ को फॉलो करना है। ऐसे करते करते आपको हर एक टॉपिक पे अब काम करना है, किसी भी टॉपिक को लाइटली नहीं लेना है। जैसे अब आप यहाँ पे आपकी स्टैटिस्टिक्स की सेक्शन कंप्लीट हो चुकी है, इकोनॉमिक्स भी ऑलमोस्ट कंप्लीट हो चुका है, मैथमेटिक्स भी हो चुका है, थोड़े से लेक्चर्स अब इसके रहते हैं, मेरे पास आ चुके हैं, बस अपलोड करना बाकी है। आप लोग क्या करो, जब आप ये पूरा जो मैंने आपको एक सिस्टमेटिक तरीका बताया है, वीडियो लेक्चर्स देखे, फिर नोट्स बनाए, ऑलिव बोर्ड के जो नोट्स हैं उसको रीड किया, उसमें से अगर कोई पॉइंट मिलता है तो उसको ऐड किया, फिर गूगल करके क्या किए एमसीक्यूज। और जब आप लोग ये हर एक टॉपिक को, यानी कि मान लीजिए आपने दस सब टॉपिक से दस के दस को कर दिया, उसके बाद आप क्या करेंगे, सेक्शनल टेस्ट को अटेम्प्ट एक एक करके। सेक्शनल टेस्ट में आप देखेंगे कि आपके कितने ठीक हो रहे हैं, बीस क्वेश्चंस आपको वहां पे मिलेंगे। उसके बावजूद भी अगर कोई क्वेश्चन आपको दिखता है जो आपका क्या होता है गलत, तो आपको क्या करना है, उसको देखना है कि वो किस वजह से गलत हुआ। ये अब आपको करना है। इस तरीके से अब आपको तैयारी करनी है। अगर आपके पास टाइम मिला है तो उसको सही तरीके से यूटिलाइज करना है। मॉक टेस्ट जो अब हमारा होगा वो हम थोड़ा सा आराम से देंगे। पहली कोशिश आपकी क्या रहेगी, आपकी कोशिश पहली अब ये रहनी चाहिए कि आप लोगों को जो मैंने कहा है ऑलिव बोर्ड पे ये जो नोट्स आपको मिलेंगे, इन डिटेल नोट्स को आप काफ़ी अच्छे से रीड करें एक बार, क्योंकि इनमें कुछ ना कुछ हमेशा ऐसा होता है जो हमसे भी स्किप हो गया होता है, लेकिन यहाँ पे आपको मिल जाएगा। आप लोग इसकी इनकी ऐप को डाउनलोड कर लें, ऑलिव बोर्ड लिख के जेके एग्जाम्स पे जाएं, वहाँ पे आपको notes, mock test, sectional test सब कुछ दिख जाएगा। और अगर कुछ बच्चे जो जिनको सब आता है, जिनको सब कुछ लगता है कि उन्होंने पढ़ लिया है, उसके अलावा अगर कुछ एक्स्ट्रा पढ़ना है तो ये वीडियोस भी देख लो आप, अगर आपके पास टाइम है। लेकिन मैं आपको यही कहूँगा कि तैयारी को इस तरीके से करें कि आपका टाइम वेस्ट ना हो। एक एक टॉपिक को दो दो तीन तीन जगह से पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, ये वाहिद सर भी कहते हैं, सब कहते हैं। तैयारी बस इस तरीके से आप करते रहो कि आप लोग टाइम वेस्ट ना करो अपना, कभी भी बिल्कुल भी नहीं करें। तभी मैं आपके लिए ये सेशन लेके आया हूँ कि अगर एग्जाम आपका पोस्टपोन होगा तो आपका जो कट ऑफ होगा वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ेगा इस एग्ज़ाम का। और ये जो तीन कैटेगरीज मैंने अभी आपको बताई है बच्चों की, आप लोग खुद एक बार खुद से पूछे कि आप लोग किस कैटेगरी में आते हैं। अगर आपको लग रहा है कि आप इस कैटेगरी में फॉल करते हैं तो अभी टाइम नहीं हुआ ख़राब, यहाँ से वापस से तैयारी को आप लोग ऊपर लेके जा सकते हैं। मेजॉरिटी बच्चे फर्स्ट कैटेगरी के ही मिलेंगे आपको, लेकिन जो फाइनल लिस्ट में होंगे वो वही होंगे जिनका ग्राफ नहीं गिरेगा। तो ये आप लोगों के लिए एक रिमाइंडर था, जो लोग कह रहे थे पेपर क्या पोस्टपोन होगा, तो हाँ पेपर पोस्टपोन होगा। 95 98% चांसेस ये है कि पेपर पोस्टपोन होगा। लेकिन हमेशा इस चीज़ को याद रखना, एस्पिरेंट्स आपके लाखों में होंगे, लेकिन सिलेक्शन सिर्फ कुछ सौ लोगों की होगी। 500-600 लोग आप में से सिलेक्ट होंगे। तो फॉर्म बहुत सारे बच्चे भरते हैं, तैयारी लिमिटेड रखते हैं, और जो तैयारी जिनकी बिल्कुल भी नहीं टूटती है वही बच्चे हमेशा फाइनल लिस्ट में एग्ज़ाम ख़त्म करते हैं। हम भी एस्पिरेंट थे, हमें हर एक के बारे में पता है कब कब आपकी तैयारी का ग्राफ गिरता है। तो ये हमारा फ़र्ज़ है कि अब आपको एक रिमाइंडर दे कि तैयारी नहीं गिरने देनी है, अपना ध्यान रखना है, बहुत ज़्यादा जितना हो सके उससे ज़्यादा ध्यान रखना है। अगर कोई काम नहीं है फालतू तो बाहर मत जाए, घर पे रहे, सिर्फ पढ़ते रहे। किस तरीके से सिस्टमेटिक तैयारी करनी है वो मैंने आपको बता दी है। बस आप लोग घर पे रहे, आराम से पढ़ते रहे, मुश्किल टाइम है, निकल जाएगा, हिम्मत रखे और तैयारी करते रहे। तो आप लोगों के लिए यही था आज का सेशन एक, जो बच्चे पूछ रहे थे कि एग्ज़ाम टाइम पे होगा या नहीं, तो जो लोग नए हैं वो इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि आपको हर एक अपडेट मिलता रहे। तो वो कल से मैं आप कोशिश करूँगा कि लेक्चर्स दिन में ज़्यादा अपलोड करूँ। तो चलिए आज के लिए सिर्फ इतना ही रखते हैं, मिलते हैं आप लोगों से कल नए लेक्चर के साथ। I hope इस सेशन के बाद आपको थोड़ी सी हेल्प मिलेगी। तो okay guys, bye bye, take care, all the best. मिलते हैं आप लोगों से कल नए लेक्चर के साथ।